नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की Inside Story के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। राजस्थान में इसी साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने हैं और इस बीच हरियाणा के लोहारू में मिले जुनैद और नासिर के शवों ने प्रदेश की सियासत में सांप्रदायिकता की चिंगारी सुलगा दी। हरियाणा के bhiwani जिले में एक जली हुई बोलेरो कार में दो लोगों के कंकाल मिले। जानकारी मिली है कि दोनों मृतक राजस्थान के हैं। दरअसल हरियाणा पुलिस को सूचना मिली कि हरियाणा के लोहारू के बरवास गांव में एक जली हुई बोलेरो और उसमें दो लोगों की कंकाल है। पुलिस ने मौका वारदात पर जाकर जांच पड़ताल की, जिसके बाद rajasthanpolice से इस मामले में संपर्क किया गया। बताया जा रहा है कि ये दोनों युवक वही हैं जो कि राजस्थान के भरतपुर से लापता हुए थे। भरतपुर के आईजी गौरव श्रीवास्तव ने बताया कि इन दोनों मृतकों में से एक गौ तस्करी में लिप्त था। भरतपुर पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक दोनों मृतक युवक भरतपुर के पहाड़ी थाना क्षेत्र के रहने वाले जुनैद और नासिर हैं। मृतक जुनैद के खिलाफ गौ तस्करी के पांच मामले दर्ज किए जा चुके थे। जुनैद के चचेरे भाई इस्माइल ने इस बारे में बुधवार को गोपालगढ़ थाना भरतपुर में ही दोनों की गुमशुदगी और मारपीट की शिकायत दर्ज कराई थी, जिसमें पुलिस को बताया गया कि बुधवार सुबह करीब पांच बजे चचेरा भाई जुनैद और नासिर अपनी बोलेरो कार एच आर अट्ठाईस ई सतहत्तर तिरसठ में अपने काम से बाहर गए थे। इसके बाद दोनों वापस नहीं लौटे। मामले को लेकर राजस्थान में सियासत का पारा भी बढ़ने लगा। बीजेपी विधायक रामलाल शर्मा ने जहां कार्रवाई की मांग करते हुए सरकार को घेरा, तो वहीं सरकार की ओर से कैबिनेट मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने भी अपना पक्ष रखा। मृतक जुनैद के चचेरे भाई इस्माइल को सुबह करीब नौ बजे चाय की दुकान पर किसी अजनबी ने बताया कि बुधवार सुबह छह बजे दो युवक एक बोलेरो कार में गोपालगढ़ थाना इलाके के पीरुका गांव के जंगल से जा रहे थे, जिन्हें आठ से दस लोगों ने बुरी तरह से मारा और घायल हालत में उन्हीं की बोलेरो में पटक कर ले गए। इस्माइल ने बताया कि घटना का पता चलते ही उसने जुनैद और नासिर को मोबाइल से कॉल किया, लेकिन दोनों के मोबाइल बंद आ रहे थे। इस्माइल ने अपनी शिकायत में हरियाणा निवासी bajrangdal से जुड़े अनिल श्रीकांत, रिंकू सैनी, लोकेश सिंगला और मोनू पर आरोप लगाए। बढ़ते विरोध के बीच मंत्री जाहिदा खान ने समझौते की बात कही, लेकिन परिजनों ने किसी भी समझौते से इनकार कर दिया। नासिर के भाई ने कहा कि लोग मुआवजे के लिए समझौता कर रहे हैं, लेकिन मैं नहीं कर रहा। जो आज हमारे साथ हुआ है कल किसी और के साथ होगा।
हम जो बेस्ट कर सकते हैं वही करेंगे। तो फिर मैंने प्रशासन से बात करके ये हुआ है कि हम इनको पंद्रह लाख रुपए दे सकते हैं। पाँच लाख रुपए मेरी तरफ से मैं दे रही हूँ। मेरे बेटे जो प्रधान हैं साजिद चौधरी, पचास पचास हजार वो पंचायत समिति से दे रहे हैं। बच्चों की बारहवीं तक की रेजिडेंशियल पढ़ाई हम लोग करवाएंगे।
रेजिडेंशियल स्कूल्स में, और जो मुजरिम हैं वो सारे ही गिरफ्तार किए जाएंगे। सर एक हो गई है कल रात को।
एक गिरफ्तारी कर भी ली गई है। कौन लोग थे, कुछ पता चल पाया कि ये कौन लोग थे, कहाँ के?
नहीं, ये तो पुलिस से आप पूछिए, मैं तो एक्चुअली इतना बड़ा हादसा हुआ है, मेरे को तो नहीं कह सकती।
वहीं इस पूरे मामले में हैदराबाद से सांसद और एआईएमआईएम के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने ट्वीट करते हुए आरोप लगाया। उन्होंने लिखा, दो दिन पहले जुनैद और नासिर को राजस्थान के घाटमिका से अगवा कर लिया गया था। आज उनकी जली हुई लाशें मिली हैं। सीएम अशोक गहलोत की पुलिस ने वक्त पर कार्रवाई नहीं की और अभी तक मुजरिमों को गिरफ्तार नहीं किया। मुजरिम जाने माने gaurakshak हैं, junaid nasir के परिवारों के साथ इंसाफ होना चाहिए। वहीं साथ ही साथ असदुद्दीन ओवैसी ने हरियाणा की बीजेपी जेजेपी सरकार को भी घेरा।
इनमें मुस्लिम हेटरेट घुस चुकी है और ये सिर्फ मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं, गौरक्षा के नाम पर ये तो बदनाम कर रहे हैं। वीडियोस देखिए उसके, आप वीडियोस हैं उसके शख्स के जो एलेज्ड एक्यूज्ड है इस एफआईआर में, गोली चला रहा है, एक चेस कर रहा है। ये जो बच्चा मोइन को मारते हुए गोली, उसकी वीडियो है, उसमें एफआईआर में नाम आया, उसका अरेस्ट नहीं करते। मैं अपने तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से जुनैद और नासिर के जो हत्या की गई उसको स्ट्रॉन्गेस्ट वर्ड्स में कंडेम करता हूं और पूछना चाहता हूं बीजेपी से, प्रधानमंत्री से कि भाई आप इस पर कुछ बोलेंगे नहीं बोलेंगे, या आप फिर इन लोगों को अपनी छत्रछाया में रखकर इनको पालते रहेंगे इन सांपों को। हरियाणा और बीजेपी की सरकार इनका प्रोटेक्शन कर रही है इस तरह के लोगों को।
राजस्थान में गौ तस्करी से जुड़ा कोई पहला विवाद नहीं जिसमें सीधे सरकार पर सवाल खड़े हों। अलवर के पहलू खान मामले ने भी राजस्थान में खूब सियासी रंग लिया था, लेकिन जुनैद और नासिर की राजस्थान में अपहरण की एफआईआर और हरियाणा में उनकी मौत ने कई सवाल खड़े कर दिए। मामले पर मृतकों के परिजनों ने bajrangdal के नेता पर आरोप लगाए तो बीजेपी ने इसे राजस्थान सरकार के तुष्टिकरण की राजनीति बताया। लेकिन अब 18 और 19 फरवरी को असदुद्दीन ओवैसी राजस्थान के दौरे पर हैं। ऐसे में वो जुनैद और नासिर की हत्या के मामले को मुखर तौर पर उठाएंगे। लेकिन सवाल यह है कि आखिर इस मामले में क्या किसी तरह की राजनीतिक कॉन्स्पिरेसी है? मृतक पर गौ तस्करी के मामले और आरोपियों का gaurakshak और bajrangdal से जुड़ाव, कहीं राजस्थान में किसी तरह का राजनीतिक या चुनावी प्रयोग तो नहीं। खैर, असदुद्दीन ओवैसी के राजस्थान पहुंचने पर यह मामला और तूल पकड़ेगा और इस मामले पर सियासत और तेज होगी। लेकिन मामले में पुलिस की जांच चल रही है, इसमें क्या कुछ सामने आता है सबसे पहले ही आप तक पहुंचाएंगे। इसी के साथ आज की इस Inside Story में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो और जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और आप भी इस मामले पर कोई बात रखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। इसी के साथ साथ राजस्थान से जुड़ी खबरों को सबसे पहले जानने के लिए यूट्यूब पर TV9 Rajasthan को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करना ना भूलें। नमस्कार।